आधे देश पर जानलेवा जल प्रहार से हाहाकार मचा हुआ है। उत्तर से लेकर दक्षिण तक तो पूरब से लेकर पश्चिम तक ऐसी कोई दिशा नहीं है जहां बारिश ने बला ना बरसाई हो। यूपी, बिहार, गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र में बह रहे सैलाब ने तो लोगों की सांसें अटका दी है। कई जगह ये जल प्रहार अब जानलेवा साबित हो चुका है। और ये तस्वीरें अलग अलग जगहों की आपको दिखा रहे हैं, आप स्थिति समझ लीजिए। उत्तर से लेकर दक्षिण, पूरब से लेकर पश्चिम तक जरूर राज्य अलग अलग है, लेकिन अमूमन तस्वीरें एक जैसी। देखिए पलक झपकते ही किस तरीके से ये घर जो है धराशायी हो जाता है। लोगों को समझ ही नहीं आया कि क्या कर। हालांकि प्रशासन ने पहले ही जो है ये घर खाली करा दिया था। और ये चार तस्वीरें आप देख पा रहे हैं, उत्तराखंड, महाराष्ट्र, गुजरात, छत्तीसगढ़ की तस्वीरें देखिए किस तरीके से दुकान बताई जा रही है जो नदी के अंदर समा गई। महाराष्ट्र की तस्वीर देखिए जहां पर नदी नाले उफान पर है। और ये तस्वीर आपको दिखा रहे हैं गुजरात के नवसारी की, जहां पर जलभराव से मुसीबत बहुत ज्यादा बढ़ गई है। खेत खलिहान सब कुछ जो है पूरी तरीके से बर्बाद हो चुके हैं। और छत्तीसगढ़ के बक्सर की तस्वीर देखिए, शहर जो है पूरा टापू में तब्दील हो चुका है। कभी यहाँ सड़कें हुआ करती थी, लेकिन आज सिर्फ और सिर्फ पानी का कब्जा आपको यहाँ पर नजर आएगा। एक वक्त ये था, आज से ठीक एक महीने पहले, जब यही इलाके जो है वो गर्मी से बहुत परेशान थे। यहाँ पर लोग जो है गर्मी से बेहद परेशान थे, लेकिन आज देखिए स्थिति जो है, मौसम बदला और किस तरीके से लोगों की मुश्किलें जो हैं वो बढ़ती चली गई। सबसे पहले आपको उत्तराखंड की तस्वीरें दिखा देते हैं, जहां पर एक बार फिर से बाढ़ जैसे हालात पैदा हो चुके हैं। वहां के टिहरी से सांसें अटका देने वाला एक वीडियो सामने आया। बाल गंगा नदी की तेज लहरों में कोई एक आध नहीं बल्कि कई दुकानें लोगों की आंखों के सामने समा गई। जो तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, एक दुकान नहीं है ये, करीबन 4 से 5 दुकानें थी जो अचानक से पलक झपकते ही पानी में समा गई। और वीडियो में दुकानों के पास लोग खड़े नजर आ रहे हैं, वो सामने देख रहे थे, उन्हें अंदाजा तक नहीं था कि किनारे पर मौजूद दुकानें ढेर हो जाएंगी। दुकानें एक बार नदी में गिरी तो फिर उनकी एक ईंट तक नहीं बची। उनका नामो निशान इस तरह मिट गया कि तस्वीरें देखकर ये कहना ही मुमकिन नहीं होगा कि चंद सेकंड पहले यहाँ पर शायद कोई दुकान हुआ करती थी। आप ये तस्वीरें देख लीजिए, तस्वीरें देखकर अंदाजा लगा लेंगे। अभी आपको यहाँ दुकान दिखाई देगी। और अब देखिए किस तरीके से पलक झपकते ही नामो निशान मिट गया। अब कोई कह नहीं सकता कि यहाँ पर जो है एक सेकंड पहले दुकान हुआ करती थी जो पानी में किस तरीके से समा गई। और अब महाराष्ट्र की तस्वीर भी दिखा देते हैं, जहां पर महाराष्ट्र के कोल्हापुर में पिछले 10 दिनों से हो रही बारिश और राजाराम बांध का पानी छोड़े जाने से पंचगंगा नदी का जलस्तर 47 फीट तक पहुंच चुका है। यानी कि पंचगंगा नदी खतरे के निशान के 4 फीट ऊपर बह रही है। अब इससे आप समझिए कि कोल्हापुर के कई इलाकों में जो है बाढ़ का पानी घुस चुका है। खतरे के मद्देनजर कल से एनडीआरएफ की एक और टीम जो है कोल्हापुर पहुंच चुकी है। नाव की मदद से बाढ़ प्रभावित इलाके में फंसे लोगों को सुरक्षित जगह पर पहुंचाया गया है। दो तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। राज्य में पिछले हफ्ते से हो रही लगातार बारिश के चलते कोल्हापुर, सांगली, गढ़चिरौली बाढ़ की चपेट में है। जिला प्रशासन ने तटीय इलाके में रहने वालों से नदी के करीब नहीं जाने की अपील की है। साथ ही किसी भी अप्रिय घटना से निपटने के लिए एनडीआरएफ टीमों को अलर्ट मोड पर रखा गया है। कोल्हापुर में पुणे बेंगलुरु राजमार्ग के साथ सर्विस रोड पर बाढ़ का पानी घुस गया, जिससे लोगों को आने जाने में काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ा। तो महाराष्ट्र के गढ़चिरौली की बात करें, बाढ़ में फंसे 59 लोगों को एनडीआरएफ और पुलिस की मदद से सुरक्षित बाहर निकाला गया। ये सभी लोग काम करने के लिए खेतों में गए थे और वापस लौटे वक्त बाढ़ का पानी भर जाने के चलते रास्ते में ही फंस गए, जिसके बाद देखिए एनडीआरएफ किस तरीके से देवदूत बनकर जो है इन लोगों के लिए वहां पर पहुंची और सूचना मिलने के बाद एनडीआरएफ और स्थानीय पुलिस मौके पर पहुंची, सभी को वहां से सुरक्षित बाहर निकाला गया। देख सकते हैं आप किस तरीके से ह्यूमन चेन बनाकर रस्सी के सहारे जो है एक एक शख्स को वहां पर बाहर निकाला जा रहा है, क्योंकि बहुत छोटे छोटे बच्चे भी वहां पर मौजूद थे, महिलाएं मौजूद थी। बोट के जरिए जो है लोग वहां पर पहुंचे और किसी तरीके से बाहर निकाला गया। तो महाराष्ट्र के यवतमाल की बात करें तो वहां से भी चौंकाने वाली तस्वीरें आपको दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले ये देखिए, आपने कोल्हापुर की तस्वीरें देखी, अब आप यवतमाल की तस्वीरें देखिए, जहां पर उमरी, कापेश्वर और जापरवाड़ी के बीच पानी के तेज बहाव में गाय और बैल बह गए। यवतमाल में कल सुबह से लगातार रुक रुक कर बारिश हो रही है, जिसके बाद नाले उफान पर है और इस दौरान नाले में बहाव तेज होने के चलते बैलगाड़ी के पीछे बंदी गाय और बैल पानी के तेज बहाव में बह गए। ग्रामीण लाख कोशिश के बावजूद उन्हें बचा नहीं सके। ये तस्वीरें देखिए, जितनी मुश्किल इंसानों के लिए उससे कहीं ज्यादा मुश्किल इन बेजुबानों के लिए।
आसमानी आफत का कहर, डूबे गांव और शहर। मॉनसून की मनमानी, आधे हिंदुस्तान में पानी ही पानी। कहीं सड़कें बनी समंदर, गांव के गांव नजर आए टापू। सैलाब के प्रहार की खौफनाक तस्वीरें आई हैं गुजरात के रायसेन से। सड़कों पर उमड़े सैलाब से जंग होती दिखाई दी। सड़क पर बाढ़ के पानी का प्रहार इतना तेज था कि वो मोटरसाइकिल को बहा ले जाने पर आमादा था। कुल 3 लोग मोटरसाइकिल को कसकर पकड़े हुए थे ताकि वो बह न जाए, लेकिन कई बार ऐसा हुआ कि लहरों के प्रवाह के आगे ये तीनों फेल होते दिखाई दिए। सड़क पर बहते सैलाब से मोटरसाइकिल को बचाने की ये कोशिश काफी देर तक जारी रही। बाद में ये कोशिश कामयाब हो गई। रायसेन में भारी बारिश के बाद कई इलाकों में बाढ़ का कहर है।
ऐसे में सड़क पर उमड़ आया जन सैलाब के बावजूद मोटरसाइकिल सवार सड़क को पार करने की कोशिश करने लगा, जिसके बाद उसकी जान मुश्किल में आ गई। गनीमत इस बात की रही कि वहां मौजूद लोगों ने उसे और उसकी मोटरसाइकिल को बचा लिया। रायसेन में बाढ़ से हाल बेहाल हो चुके हैं। सैलाब का प्रहार लोगों की जिंदगी पर बना हुआ है। रायसेन से आई इन तस्वीरों में देखिए, एक ऑटो रिक्शा कागज की तरह बहता नजर आया। ऑटो ड्राइवर बच्चों को स्कूल से छोड़कर वापस आ रहा था। इसी दौरान ऑटो सैलाब की चपेट में आ गया, जिसका अंजाम ये रहा कि वो बहने लगा। गनीमत इस बात की रही कि ऑटो ड्राइवर ने समय रहते कूद कर अपनी जान बचा ली, लेकिन उसका ऑटो पानी में बह गया। मध्य प्रदेश के खरगोन से बाढ़ की डरा देने वाली तस्वीर सामने आई है। कोचिंग सेंटर से लौट रही छात्रा अचानक सैलाब की चपेट में आ गई। दरअसल खरगोन में चीतल नदी में अचानक से उफान आ गया, जिसके बाद नदी का पानी पुल के ऊपर से बहने लगा और उसी दौरान ये छात्रा पुल को पार करने की कोशिश करने लगी, जिसके चलते वो तेज बहाव में फंस गई। तभी एक आदमी अपनी जान जोखिम में डालकर इस लड़की को बचाने पहुंच गया और छात्रा का हाथ पकड़कर उसे सैलाब के चंगुल से आजाद करा दिया। हालांकि प्रशासन की तरफ से पहले ही उस पुलिया को पार न करने की चेतावनी जारी की जा चुकी है।
हरिद्वार में कांवड़ के लिए जल लेने गंगा में उतरा कांवड़िया तेज बहाव में फंस गया और सैलाब के साथ बहता दिखाई दिया। तभी कांवड़ियों को बहता देख वहां तैनात एसडीआरएफ के दो जवानों ने गंगा में छलांग लगा दी और देखते ही देखते नदी में डूब रहे कांवड़िए तक पहुंच गए। लेकिन गंगा का बहाव इतना तेज था कि दोनों जवान उस कांवड़ियों को किनारे तक पहुंचाने के लिए लहरों से जद्दोजहद करते दिखे। इस बीच तेज बहाव के साथ दोनों काफी दूर तक निकल गए, लेकिन एसडीआरएफ के वो दोनों जवान उस कांवड़िए की जान बचाने में कामयाब रहे। यूपी के हापुड़ जिले में भारी बारिश के लोगों के लिए एक नई मुसीबत बना दी है। तेज बारिश की वजह से सड़कों पर भरे पानी की वजह से एक मोटरसाइकिल सवार खुले नाले में गिर गया। हादसे के बाद उस मोटरसाइकिल सवार को बचाने के लिए कुछ लोग आगे आए और उन्होंने एक रस्सी के सहारे उसे उफनते नाले से बाहर निकाला। जिस जगह पर हादसा हुआ है वो भीड़ भरे इलाके का मेन चौराहा है और वहां पर नगर निगम ने खुला नाला छोड़ रखा है और उसी जगह पर जल भराव भी दिखाई दिया, जिसकी वजह से खुला नाला दिखाई नहीं देता और यही हादसे की वजह बना।